हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के daily current affairs के डिस्कशन में। तो स्टूडेंट्स, आज का जो current affairs का डिस्कशन है उसे हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें फर्स्ट टॉपिक की, तो ये है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के बारे में। स्टूडेंट्स, रिसेंटली हमारी एक्स ओलंपियन पीटी उषा को इसके प्रेसिडेंट के रूप में इलेक्ट किया गया है, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट के रूप में। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की अगर हम बात करें, ये गवर्निंग बॉडी है ओलंपिक मूवमेंट या कॉमनवेल्थ गेम्स के जो मूवमेंट होते हैं, जो गेम्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, उन सबको यहाँ पे गवर्न किया जाता है इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इसके अलावा इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन की जो कमेटी होती है, ओलंपिक गेम्स जो फेडरेशन होता है, Commonwealth Game Federation, Olympic Council of Asia, means the Olympic और कॉमनवेल्थ गेम्स से रिलेटेड जो भी कमेटीज होती हैं, चाहे वो एशिया की कमेटी हो या इंटरनेशनल लेवल की कमेटी हो, उन सभी से ये अफिलिएटेड एक इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। स्पोर्ट्स के सेक्टर में गवर्नेंस को गवर्न करना हो या एथलेटिक्स के वेलफेयर के रूप में काम करने से रिलेटेड ये ऑर्गेनाइजेशन अपना मेन काम करती है। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की अगर हम बात करें तो Ministry of Youth Affair and Sports के अंडर में ये आती है। इस, इसी तरीके से एक हमारे यहाँ और ऑर्गेनाइजेशन है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जिसे हम साई के नाम से जानते हैं। साई भी यहाँ पे हमारे जो एथलेटिक्स हैं, जो प्लेयर्स हैं, उनको प्रिपेयर करने में, उनकी प्रिपरेशन में हेल्प करती है। स्पोर्ट्स का जो कोचिंग है, जो उनको अकोमोडेशन प्रोवाइड करना, उनको जो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना, वो साई के द्वारा किए जाते हैं। वो भी Ministry of Youth Affair and Sports के अंडर में ही आती है। स्टूडेंट्स, यहाँ पे अगर हम बात करें इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के बारे में, इसकी हिस्ट्री के बारे में, तो 1927 को इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन को इस्टेब्लिश किया था हमारे सर दोराबजी टाटा के द्वारा एंड एजी नोहरीन। ये इसके फाउंडिंग प्रेसिडेंट थे और सेक्रेटरी जनरल थे। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में इसको रजिस्टर किया गया है सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के द्वारा। अगर हम गवर्नेंस की बात करें तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन बेसिकली इसके 32 इसके एग्जीक्यूटिव काउंसिल के अंदर मेंबर होते हैं, उनके द्वारा गवर्न की जाती है और इसको हेड किया जाता है इसके प्रेसिडेंट के द्वारा। इसके इलेक्शन है, एग्जीक्यूटिव काउंसिल का जो इलेक्शन है वो 4 साल में एक बार इसका इलेक्शन होता है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात ये है कि हमारा जो ओलंपिक एसोसिएशन है, ओलंपिक के लिए जो टीम जाती हैं, ओलंपिक के लिए प्लेयर्स को किस तरीके से प्रिपेयर करना है, उनको क्या-क्या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर, करवाना है, ये सब वर्क और हमारा स्पोर्ट्स में गवर्नेंस को देखना, प्लेयर्स का वेलफेयर को देखना, ये सब यहाँ पे इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के द्वारा ओवरसाइट किया जाता है। अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात निकल के आती है ओलंपिक के बारे में। तो आप देखिए कि अभी रिसेंटली जो ओलंपिक ऑर्गेनाइज हुए थे, रिसेंटली ओलंपिक कब ऑर्गेनाइज हुए थे स्टूडेंट्स? 2021 में। बट ये 2021 के ओलंपिक नहीं थे, ये 2020 के ओलंपिक थे। कोविड की वजह से 2020 के अंदर ओलंपिक नहीं हो पाए थे। तो 2020 के 2020 के ओलंपिक थे, ये टोक्यो के अंदर हुए थे, जो जापान की कैपिटल है टोक्यो, वहाँ पे टोक्यो ओलंपिक के नाम से जाना जाता है इनको। तो आपको ओलंपिक्स के बारे में पता होना चाहिए कि 4 इयर्स के अंदर में ये ओलंपिक होते हैं, 4 साल के अंदर में ये ओलंपिक होते हैं। ओलंपिक की जो रिंग्स होती हैं, इसका कभी आप फ्लैग देखना, 5 वहाँ पे जो रिंग्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स को रिप्रेजेंट करती हैं। आपको स्पोर्ट्स के बारे में ज़्यादा जानकारी तो नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा डीप, डीपली नॉलेज होने की ज़रूरत नहीं है। यूपीएससी इस तरीके के क्वेश्चंस नहीं पूछती है। पर 2021 के अंदर में 2021 के समय में ड्यू टू ओलंपिक या क्या रीजन था, यूपीएससी के द्वारा 2 क्वेश्चन स्पोर्ट्स से रिलेटेड पूछे गए। तो लिटिल बिट इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, आपको इंटरेस्ट भी हो सकता है। तो स्टूडेंट्स ये बेसिकली इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के बारे में बात थी। अगर हम बात करें नेक्स्ट टॉपिक की, नेक्स्ट टॉपिक है ब्लू बगिंग। ब्लू बगिंग की अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, ये एक नई टाइप की हैकिंग है जिसके अंदर हम जैसे, अ, ब्लूटूथ डिवाइस है, आप देखिए कि हम ब्लूटूथ हेडफोन यूज़ करते हैं। ब्लूटूथ हेडफोन जब हम यूज़ करते हैं तो उस कनेक्शन को यहाँ पे यूज़ करते हुए आपके फ़ोन को यहाँ पे हैक किया जा सकता है, तो उसे ब्लू बगिंग के रूप से जाना जाता है। तो एक फॉर्म ऑफ हैकिंग है जिसके थ्रू जो है अटैकर्स हैं वो यहाँ पे आपकी डिवाइस को एक्सेस कर सकते हैं, डिस्कवरेबल जो ब्लूटूथ कनेक्शन होते हैं उनके थ्रू में। वंस ए डिवाइस और फ़ोन यहाँ पे ब्लू बग्ड हो जाता है, हैकर वहाँ पे आपकी जो कॉल है उसको लिसन कर सकता है, सुन सकता है, मैसेज रीड कर सकता है, मैसेज सेंड कर सकता है। इसके अलावा और भी बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन है, कॉन्टैक्ट्स की इन्फॉर्मेशन, वो सब यहाँ पे चुराई जा सकती हैं हैकर के द्वारा। It started out as a threat for laptops with Bluetooth facilities. Bluetooth capabilities के साथ में जो लैपटॉप्स हैं उनके लिए एक थ्रेट बन के अभी रिसेंटली इमर्ज हुआ है। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें, the later hackers use the techniques to target mobile phones and other devices.
यहाँ पे अगर हम ब्लू बगिंग के बारे में देखें कि कैसे ये अटैक है जो वर्क करता है, blue bugging attack work by the exploiting Bluetooth enable device. The device का जो Bluetooth must be in discoverable mode में हो-, होता है, डिफ़ॉल्ट सेटिंग होती है मोस्ट डिवाइस की। तो हैकर्स यहाँ पे ब्लूटूथ जो है उससे पेयर करने की कोशिश करेंगे और अगर कनेक्शन एक बार इस्टेब्लिश होता है तो उसके बाद में वो अपना अटैक करेंगे और अपना वो बाईपास द ऑथेंटिकेशन, ऑथेंटिकेशन को बाईपास कर देंगे और जिसके थ्रू आपका जो भी इंफॉर्मेशन है उसको वो वहाँ पे एक्सेस कर पाएंगे और आपका यहाँ पे जो डिवाइस है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा। अगर हम बात करें कि कौन से डिवाइस हैं जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे थ्रेट है जो उनके हो सकता है ब्लू बगिंग की वजह से, तो Bluetooth enable device can be the blue bugged, wireless earbuds and the susceptible to such hacks. इसके अलावा स्टूडेंट्स हम बात करें कि एक बार अगर आपका हैक होता है तो आपका यहाँ पे सभी जो मैसेज हैं रीड किए जा सकते हैं, सेंड भी किए जा सकते हैं और आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे चुराई जा सकती है, स्टील की जा सकती है। तो एक नए टाइप का यहाँ पे ब्लूटूथ को यूज़ करते हुए आपका जो फ़ोन है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, तो आप इससे थोड़ा बच के रहिए। ये एक नए टाइप का जो वर्ड है वो न्यूज़ के अंदर में था आज। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स नेक्स्ट टॉपिक की, तो नेक्स्ट टॉपिक है central depository service India limited. अभी central depository service India limited ने डिटेक्ट किया है कि उनके ऊपर एक साइबर अटैक हुआ है, तो उनके ऊपर एक साइबर अटैक हुआ, आ, तो ये भी यहाँ पे न्यूज़ में था। Central depository service India limited की अगर हम बात करें, ये गवर्नमेंट रजिस्टर्ड शेयर डिपॉजिटरी है। अ, इसके अलावा स्टेट की जैसे ओ, ओ, जो काउंटर पार्ट है नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड, उसके अलावा ये शेयर डिपॉजिटरी के रूप में वर्क करती है। शेयर डिपॉजिटरी वो होती हैं जो शेयर्स को इलेक्ट्रॉनिक या डीमेटेरियलाइज फॉर्म के अंदर में उनको रखते हैं डिपॉजिट करके, and enabler for the security transaction playing something somewhat similar role the जो बैंक जिस तरीके से आपका पैसे के लिए रोल प्ले करते हैं, आपका कैश है, आपका फिक्स्ड डिपॉजिट है, वैसे ही ये शेयर मार्केट के अंदर में वर्क करती हैं central depository service India limited. Central depository service India limited की अगर हम बात करें, 1999 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। ये एक मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशन है, उसका डीम्ड है ये crucial part in the capital market structure, provides service to all market participants including exchange, clearing corporation, deposit participation, depository participants, issues and investors.
तो ये बेसिकली स्टूडेंट्स यहाँ पे central depository service India limited की बात थी। शेयर डिपॉजिटरीज क्या होती हैं इसके बारे में हमने देखा कि जिस तरीके से बैंक यहाँ पे हमारा जो पैसा रखते हैं, एफडी का पैसा जो रखते हैं, उसी तरीके से जो सिक्योरिटीज़ को डिपॉजिट करके रखने का जिनका काम होता है वो यहाँ पे सेंट्रल डिपॉजिटरी के रूप में वर्क करती हैं शेयर मार्केट के अंदर में। तो ये सेंट्रल डिपॉजिटरी एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक गवर्नमेंट रजिस्टर शेयर डिपॉजिटरी है नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी के अलावा उसके साथ में ये अदर शेयर डिपॉजिटरी है। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स नेक्स्ट टॉपिक की, तो नेक्स्ट टॉपिक है ओस्ट्रा हिंद 2022। ओस्ट्रा हिंद बेसिकली एक एक्सरसाइज है, आर्मी की हमारी बाइलेटरल एक्सरसाइज है। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये बाइलेटरल एक्सरसाइज है। 2022 के अंदर ये ऑर्गेनाइज हो रही है। राजस्थान के अंदर में महाजन फील्ड फायरिंग रेंज है राजस्थान के अंदर में, वहाँ पे ये एक्सरसाइज चल रही है। बाइलेटरल एक्सरसाइज है और अगर हम बात करें कि एनुअली बेसिस पे ये कंडक्ट की जाती है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की ये आर्मी एक्सरसाइज, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो ये भी टॉपिक आज न्यूज़ के अंदर में था, ओस्ट्रा हिंद 2022, ये एक बाइलेटरल एक्सरसाइज। इसके अलावा स्टूडेंट्स आज हमने यहाँ पे central depository service India limited के बारे में देखा, ब्लू बगिंग के बारे में देखा, new form of cyber attack या साइबर थ्रेट के बारे में जो चल रहा है न्यूज़ के अंदर में, और यहाँ पे हमने देखा इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के बारे में। तो स्टूडेंट्स ये आज का हमारा करंट अफेयर का डिस्कशन था। आप इन टॉपिक्स को रिवाइज कीजिए। इस तरीके से रेगुलरली न्यूज़ के अंदर जो भी टॉपिक्स हैं उनको हम यहाँ पे डिस्कस करते रहेंगे आपके लिए कंटिन्यू। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन में आपको हमने ओलंपिक्स के बारे में देखा था कि कैसे 4 साल में ओलंपिक्स ऑर्गेनाइज होते हैं, जो नेक्स्ट है वो पेरिस के अंदर होंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए कि कॉमनवेल्थ गेम्स भी ऑर्गेनाइज किए जाते हैं और कॉमनवेल्थ गेम्स जो हैं वो भी 4 साल के अंदर ही किए जाते हैं और इसमें मैक्सिमम वो कंट्रीज पार्टिसिपेट करते हैं जो कभी यूक्रे यूनाइटेड किंगडम के, जो इंग्लैंड है, ब्रिटेन के कॉलोनी रहे थे। कुछ ऐसे भी कंट्री हैं जो कॉलोनी नहीं रहे थे बट कॉमनवेल्थ के अंदर, कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर में पार्टिसिपेट करते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स बने रहिए हमारे साथ, रेगुलरली हम मिलते रहेंगे ऐसे ही। Thank you students, thank you very much.